गुड मॉर्निंग। कुछ चुनिंदा स्टॉक्स जिनकी काफी डिटेल में चर्चा भी हो रही थी, टाटा ग्रुप एंटिटीज, उसमें खासतौर पर Tata chemicals, Tata investment screens पर रहेंगे। थोड़ा सा कोर्स करेक्ट करते हुए इस वीकेंड के जो अपडेट्स आए थे Tata Sons IPO रिलेटेड, तो दोनों स्टॉक्स थोड़े से ठंडे पड़ते हुए आपकी स्क्रीन्स पर। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, वो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने जो एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स और मार्क थ्री हेलीकॉप्टर्स की हरी झंडी दी है, ये स्टॉक सौ रुपए ऑलमोस्ट तीन परसेंट मजबूत। जेएम फाइनेंशियल्स फिर दिक्कतों में आता हुआ, वो सेबी के अपडेट्स, इसे बार कर दिया गया है फ्रेश डेट इशुएंस से, मैनेज करने से आठ परसेंट के आसपास का वापस दबाव ये झेलता हुआ। टोरेंट पावर आप रखिएगा, बढ़िया आठ नौ परसेंट के आसपास के मूव्स मैंने लास्ट देखा था। अच्छा ट्रैक्शन इसीलिए क्योंकि इसको महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन से अवार्ड मिला 306 मेगावाट का एक प्रोजेक्ट नासिक में खड़ा करने के लिए, इसीलिए आप देख रहे हैं इस तरह का मूव। ऐसे ही आरवीएनएल पे ऑर्डर्स की झड़ी लगी हुई थी, आज सुबह से जो चर्चा हो रही थी, वो स्टॉक भी बड़ा बढ़िया पॉजिटिवली रिएक्ट करता हुआ। और हां, एनएलसी इंडिया रडार रखिएगा, आज ओएफएस रिटेल के लिए खुला है, बढ़िया मजबूती इस स्टॉक में बन गई है। थर्सडे को जब नॉन रिटेल के लिए खुला था तो ऑलमोस्ट तीन गुना ये सब्सक्राइब हुआ था, 2.92 टाइम्स नॉन रिटेल का कोटा। अच्छा रिस्पॉन्स तब था और आज रिलीफ के मोमेंटम, रिलीफ रैली पे ये स्टॉक बना हुआ है।
शुक्रिया आशीष। जोरदार एक्शन में जो स्टॉक्स हैं आपकी स्क्रीन पे, H L at all time high, JM financials में आज भी बैकफुट पे, टोरेंट पावर, आरवीएनएल और एनएलसी इंडिया। एनएलसी इंडिया आज करीब दो सौ तैंतीस पैकेट ट्रेड करता हुआ। आ, और क्या अच्छा कर रहा है स्क्रीन पे? आ, मैं जैसे कि कह रहा हूँ कि फार्मा अच्छा मूव दे रहा है। आज एक बार बायोकॉन का चार्ट चेक ले लेते हैं और फिर इस कार्यक्रम के ऑलमोस्ट हम अंतिम पड़ाव में होंगे। इट्स 284, यस, ये एक अच्छा ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट पॉसिबिलिटी है। आशीष बहती जी 20 फरवरी के बाद की हाईएस्ट ट्रेजेक्टरी को टेस्ट करता हुआ, और डायरेक्टर साहब स्क्रीन पे एक बार क्लियरली जरा आप निफ्टी फार्मा भी रख दीजिएगा, जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि at 19,352 Nifty pharma is at all time high, तो इस टर्बुलेंस का, अनिश्चितता का पूरा का पूरा बेनिफिट निफ्टी फार्मा ले जाता हुआ। आशीष, बायोकॉन पे आपका व्यू?
जी वीरेंद्र जी, फार्मा पूरा सेक्टर काफी बज़ कर रहा है और बायोकॉन में भी अच्छा स्ट्रेंथ दिख रहा है। इसे खरीदारी करने की सलाह रहेगी इन लेवल्स पे। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो 280 का एक एसएल मेंटेन करें। मुझे लग रहा है इसमें 293 तक के लेवल्स देखने मिल सकते हैं। अगर किसी को ऑप्शन के थ्रू प्ले करना है इसे तो 290 के ही कॉल में खरीदारी की सलाह रहेगी। सवा आठ रुपए के करीब ये चल रहा है। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो छह रुपए का एक एसएल मेंटेन करें। हमें लगता है इसमें बारह रुपए तक के टारगेट्स देखने मिल सकते हैं।
284.50 पे डे हाई पे आके ट्रेड करता हुआ और मूव अच्छा है यहाँ पे। मेटल इंडेक्स में आ, कुछ थोड़ी सी हरकत आती हुई जे एस डब्ल्यू स्टील को मार्क कर देता हूँ टू एट्टी फाइव थ्री नहीं एट थर्टी फाइव।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।